नमस्कार, मैं हूं एकता रमन और आप देख रहे हैं news ncr का Facebook लाइव। वैसे तो लाइव में बहुत सारे लोगों के बहुत सारे सवाल रहते हैं, लेकिन बहुत मुश्किल से हमें आज के गेस्ट का टाइम मिला है। Achievers Talk का ये एपिसोड बहुत खास है। यूँ तो हर अचीवर हमारे लिए, हम सभी के लिए खास होते हैं और इंस्पिरेशन होते हैं, लेकिन आज के जो गेस्ट हैं, पहली बात तो ये कि इनका समय मिलना बड़ा मुश्किल होता है और इन्होंने अपनी लाइफ के कुछ बहुत से स्टीरियोटाइप्स, बहुत सी ऐसी बातों को और लोगों की सोच को तोड़कर इस मकाम तक पहुँचे हैं। मैं आपका परिचय कराना चाहूँगी श्री मनीराम शर्मा जी आईएएस से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे इस शो पे। Maniram ji currently is a special secretary to home in the government of Haryana और एक बहुत ही स्ट्रगलपूर्ण जर्नी के बाद ये आज इस मकाम पे है। सर, आपको सर्विस में लगभग 28 वर्ष हो गए प्रशासनिक सर्विसेज में।
26 ईयर नहीं, ये प्रशासनिक सेवा में आईएएस में तो केवल 12 साल हुए मेरे को, बाकी मैंने 14 साल और भी छोटी छोटी नौकरियां की हैं।
जी जी। आ, दो बार रिजेक्शन फेस करने के बाद, और वैसे जब आप मनीराम जी के नाम को गूगल करेंगे आपको बहुत सी जानकारी मिलेगी इनके बारे में, लेकिन क्योंकि आज समय कम है, I come straight to the point. Life में दो बार रिजेक्शन के बाद जब फाइनली आपने एनईटी क्लियर किया और आप क्लर्क से टीचिंग लाइन में आए, और उसके बाद फिर आपने ये ठान लिया था कि आपको प्रशासनिक सेवाओं में जाना है। रिजेक्शन के बाद हिम्मत बनाए रखने के पीछे ताकत क्या थी?
मैं पहले तो आपको सही कर दूं कि रिजेक्शन दो बार नहीं बल्कि तीन बार फेस किया था मैंने।
ओह गॉड।
दो बार तो इसलिए कि that time I was totally deaf and no post for identify for deaf person.
ji जी।
तीसरी बार इसलिए कि मैं सुनने तो लग गया था, but according to DOPT medical guidelines post were reserve only for partially deaf person.
ji.
In my case it was profound loss of hearing, totally deafness.
oh जी।
तो अगेन थर्ड टाइम भी उन्होंने मुझे टोटली डेफनेस कैटेगरी मान करके मेडिकली डिस्क्वालीफाइड किया था।
हम्म।
उसके बाद कुछ बहुत ही अच्छे लोग आए थे सामने, जो मीडिया के थे और भी थे, उन्होंने मदद की। तो मेरा अपना इसमें कोई इतना बड़ा योगदान नहीं है, दूसरे लोगों ने बहुत मदद की मेरी, तो मैं आ पाया इसमें।
एक ऐसे व्यक्ति जो बहुत सरल हैं और इस बात को कहते हैं कि मीडिया के कारण भी इनको मदद मिली, ये सुनकर मुझे बड़ी खुशी होती है। अ, सर, आपने कहा कि इसके बाद जब आपको अ, मतलब जब मेडिकली भी आप फिट कंसिडर किए गए और इस लाइन में, तो वो ऐसी क्या चीज़ थी जो आप मतलब किसके अगेंस्ट लड़ाई थी आपकी? अ, कौन सी धारणाएं तोड़ना चाह रहे थे आप?
नहीं देखो, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैंने तीन बार यूपीएससी का जो इंटरव्यू दिया था उसमें एक हॉबी का पॉइंट होता है, तो हॉबी में लोग अलग-अलग लिखते हैं।
जी।
मैंने तीनों बार हॉबी में लिखा था कि सपने देखना, ड्रीमिंग ओनली।
<laughs> जी।
तो उन्होंने पूछा था कि यार ये क्या हॉबी है और तुमने क्या लिखा है, तुम क्या सपने देखते हो। तब भी मैंने वही कहा था जो मैं वास्तव में कहना चाह रहा था। मैंने इंटर बोर्ड के सामने साफ बताया कि सर ना तो मुझे कोई समाज सेवा करने का शौक़ है और ना कोई देश की सेवा करनी है और ना सरकार की पॉलिसी लागू करनी है।
हम्म।
मेरा एक छोटा सा परिवार है और उसमें मैं भी बहरा हूँ, मेरे भाई बहन भी बहरे हैं और मेरे दोनों बच्चे भी बहरे हैं और भांजे भांजियाँ भी बहरे हैं। तो इस पूरे परिवार में, क्योंकि मेरी नानी जी सबसे पहले बहरी हुई थी, तो ये जेनेटिक्स प्रॉब्लम में मेरे मामा भी बहरे हो गए, मामा की संतान भी बहरी हो गई।
जी। ओह!
तो इस पूरे जो सर्किल में जो हम बहरे लोग थे, बोल तो लेते थे थोड़ा बहुत, उनमें मैं अकेला एक सुनने वाला नहीं, वो बहरा तो था लेकिन मैं थोड़ा बहुत पढ़ लिख गया था।
जी। हम्म।
तो मैं ये सोचता था कि मैं ही स्ट्रगल कर सकता हूँ, इनको बाहर निकाल सकता हूँ।
बिल्कुल।
तो मैंने इंटर बोर्ड के सामने साफ बोला था कि सर मैं तो इनके, इन बहरे लोग हैं, इनको कुछ लायक बनाने के लिए कुछ कर रहा हूँ। बोर्ड ने बोला यार ये तो तुम्हारा बहुत अच्छा सपना है।
जी।
तो फ्रेंकली स्पीकिंग मैंने नहीं सोचा कि आईएएस क्या होता है, कि मुझे देश की सेवा करनी है, कि फलाना ढिकाना, बस कुछ बनना है, कुछ का मतलब कुछ भी बनना है जिससे ये बहरे गूँगे की लाइफ से थोड़ा बाहर निकल जाऊं और थोड़ा बहुत सम्मान मिल जाए। तो छोटा सा सपना था, कोई बड़ा सपना नहीं देखा था मैंने।
सपने देखना वाकई बुरा नहीं होता। अगर आप सपने देखेंगे तो उन्हें रियलिटी में बदलेंगे और इससे ज़्यादा सरल और सिंपल कोई जवाब हो ही नहीं सकता कि हम बोलते हैं कि हम पूरे देश के लिए प्रेरणा बनना चाहेंगे, लेकिन केवल अपने परिवार के लिए ही प्रेरणा बन सके, केवल इतना सा एक ख्वाब था इनका और जो उन्होंने बहुत बखूबी पूरा किया। लेकिन प्रशासनिक सेवाएं ही क्यों सर, कुछ और क्यों नहीं?
नहीं, प्रशासनिक सेवा में जैसे नहीं, मैं बता रहा हूँ कि जैसे मैं पहले क्लर्क बना था, फिर स्कूल टीचर हुआ, कॉलेज में लेक्चर हुआ, यूनिवर्सिटी में आया और फिर आर एस एलाइड सर्विस में भी रहा था।
जैसे आप एजुकेशन में गए पहले। जी। जी। अच्छा।
वहाँ हर जगह जब मैं जाता तो किसी ने कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया।
हम्म।
मैं ज़्यादा निगेटिव नहीं बोलना चाहूँगा, पर कुल मिला के किसी का कोई ऐसा रेस्पॉन्स नहीं मिला जहाँ से मैं इस स्ट्रगल में अपने सपने को पूरा कर पाता।
नहीं। हम्म।
तो मुझे यही लगा कि अगर मैं एक कलेक्टर हो जाता हूँ तो निश्चित रूप से ये नहीं थे कि डॉक्टर से जो आज मेरे से सीधे मुंह बात भी नहीं करते, वो शायद मेरी बात सुनेंगे, समझेंगे।
जी, जी।
तो प्रशासनिक सेवाओं का वैसे एक रूट था। आज मैं इस बात को बताना चाहता हूँ, मैंने अपना ऑपरेशन करवा लिया, मेरे बेटे का करवा लिया, बेटी का करवा लिया, भांजे का ऑपरेशन करा दिया, भांजे का करा दिया।
हम्म।
और मैं जब डीसी मेवात था तो सत्तर बच्चों को इम्प्लांट कराया था, डीसी पलवल था तब भी बीस बच्चों को इम्प्लांट कराया था।
कमाल।
अभी भी और अमित झा सर हैं, एक सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं, उन्होंने एक गरीब बच्चे को संपर्क में लाए थे तो उसका भी ऑपरेशन के लिए पैसे का इंतजाम हमने कर दिया।
हम्म। हम्म, हम्म।
या कि एक बच्चा था जिसको स्कूल में एडमिशन नहीं दे रहे थे, तो भी मैंने डीसी अम्बाला विक्रम है उनसे कह के उसके स्कूल में एडमिशन दिलाया।
जी।
जो भी बिल्कुल डेफ म्यूट बच्चा है, कोई लड़की है।
जी। जी।
तो बस यही है कि और प्रशासनिक सेवा में आने से यह रूट आसान हो गया, स्ट्रगल आसान हो गया कि जो मैं करना चाहता था, खुद का ऑपरेशन करवाना, अपने बच्चों का ऑपरेशन करवाना, वो मैं कर सकता था, वही एक टारगेट था।
हम्म। जी। हम्म। तो यानी केवल पैसा ही नहीं है जिससे आप सोचते हैं कि आप अपनी या किसी और की ज़िंदगी बदल सकते हैं। एजुकेशन या शिक्षा की ताकत भी बहुत इम्पोर्टेंट बात है और उसी को इन्होंने अपना सहारा बनाया और शिक्षा के माध्यम से इस मकाम पे पहुँचे जहाँ ये अपनी बात लोगों को मनवा पाएँ और अपनी बात कह सकें और लोग इनकी बात सुनें। बहुत ही बेहतरीन। सर, प्रशासनिक सेवा में आने के बाद जैसे आपने इतने सारे लोगों की मदद की क्योंकि आप उस तकलीफ़ से गुज़र चुके थे, पर क्या आम जनता को जो किसी भी तरह की डिसेबिलिटी तो नहीं कहेंगे हम, इन्हें स्पेशली एबल्ड कहते हैं, और ये बहुत ही एक नाजुक मुद्दा है स्पेशली हमारी कंट्री में, क्योंकि हमारी कंट्री ही अभी स्पेशली एबल्ड फ्रेंडली नहीं है, और मैं सभी तरह के चैलेंजेस की बात कर रही हूँ, और पक्षपात भी किया जाता है जैसा आपने भी फेस भी किया है और इसे लोग एडमिट भी करेंगे। क्या आपको लगता है कि अगर प्रशासनिक सेवाओं में या किसी ऊंचे लेवल पर अगर इस तरह के लोगों को मौका दिया जाए, can it set an example, क्या वो लोगों की सोच और धारणा बदल सकता है?
देखिए, पहली बात तो पहले की तुलना में काफ़ी कुछ सुधार आया है, जो पहले हमने फेस किया अब ऐसा नहीं है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने किया ऐसा और या फिर डिसेबल लोगों ने किया है, बल्कि जो डिसेबिलिटी फेस नहीं कर रहे वो भी बहुत ही सेंसिटिव लोग हैं जो प्रशासनिक सेवाओं में हैं, जिन्होंने किया है।
जी। जी। जी।
जैसे कि पहले भरतपुर के कलेक्टर हुआ करते थे हेमंत गेरा साहब, उन्होंने पहली बार एक प्रोजेक्ट चलाया था, आज से कोई बीस साल पहले का है कि कैसे और यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिटी कार्ड बनाए जाए।
हाँ जी।
तो अंतर तो आया है। हम जैसे कुछ लोग आते हैं वो हो सकता है कुछ धारणाएं बदल दें, लेकिन काम तो हमसे बाहर के लोगों ने भी बहुत किया है।
जी।
और आज की तारीख में डिसेबिलिटी कैटेगरी को जो फेस कर रहे हैं, मुझे लगता है कि वो उतना नहीं कर रहे, और सरकार काफ़ी सेंसिटिव हो गई है, ऑफिसर्स भी काफ़ी सेंसिटिव हैं, सुविधाएं भी बढ़ी हैं।
हम्म।
तो निश्चित रूप से केवल और हम ही नहीं बल्कि पूरा एनवायरनमेंट फ्रेंडली हुआ है।
जी। जहाँ तक हम डिसेबिलिटी राइट्स की बात करते हैं, यूँ तो गूगल पे सब कुछ अवेलेबल है, लेकिन कहीं आपको ऐसा लगता है कि इसकी अवेयरनेस बहुत कम है कि जो खुद डिसेबल्ड है या स्पेशली एबल्ड है और अगर वो शिक्षित नहीं है तो उनके पास इंटरनेट या गूगल की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, क्या आप इस बात को कहेंगे कि उनकी अवेयरनेस में कमी है और कुछ ऐसा किया जा सकता है कि उन्हें और अवेयर किया जाए?
देखिए, अवेयरनेस की कमी तो मैं कहूँगा, क्योंकि मैं खुद जब थर्टी फोर ईयर्स का हो गया था, चौंतीस साल का, और इतना कुछ पढ़ लिख गया था कि दसवीं बारहवीं की मेरिट मेरे पास थी, मैंने एम ए किया, एम फिल किया, पी एच डी की, तीन बार U P S C qualify किया, लेकिन मुझे खुद नहीं मालूम था कि कोकलियर इम्प्लांट क्या होता है, मेरा ऑपरेशन इलाज कैसे होगा, मुझे कोई आइडिया नहीं था।
जी। जी। ओह!
वो जैसा मैंने आपको बताया कि मीडिया के लोग संपर्क में आए, मीडिया के लोगों ने डॉक्टर तक पहुंचाए दिल्ली में, तो इस तरह से मेरा इलाज हो पाया। जब मैं इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद अवेयरनेस नहीं थी मेरे में, मैं खुद नहीं जानता था कि, और कोक्लियर इम्प्लांट क्या होता है, क्या मैं सुनने लग सकता हूँ, तो बाकी जिनकी चर्चा आप कर रही हैं उनका तो अंदाज़ा आप लगा सकती है कि उनका लेवल क्या होगा अवेयरनेस का।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो निश्चित रूप से इस लेवल पे बहुत कुछ किया जाना बाकी है और सचमुच लोग कर भी रहे हैं। अभी जिला प्रशासन के लोग भी जाते हैं, फिर भी बहुत कुछ किया जाना बाकी है, अवेयरनेस लानी बाकी है।
अवेयरनेस लानी बाकी है। राइट, क्योंकि समय का बहुत अभाव है, एक फाइनल मैसेज मैं मनीराम जी से पूछना चाहूँगी कि जैसे करंट जनरेशन आपके बारे में जब लिखा गया तो वो काफ़ी अब पुरानी बात हो गई, क्योंकि सक्सेस स्टोरी तो आपकी बहुत पहले ही पब्लिश हो गई थी मीडिया में, प्रिंट मीडिया में। तो जब तक बच्चे या आजकल के लोग या युवा which is sixty percent of India's population जब तक जानेगी नहीं तो सीखेगी भी नहीं और चेंज भी नहीं ला सकती समाज में। लेकिन इस जनरेशन को, और ये हमसे ज़्यादा समझदार है, इसे एक ये मैसेज आपको आप दीजिए कि स्ट्रगल और सक्सेस में क्या समानताएं हैं, how how can they go hand in hand?
देखो, जैसा कि आपने कही, आज सभी समझते हैं, ये सही है कि स्ट्रगल करना बहुत ज़रूरी है और हर स्ट्रगल करने वाला सफल नहीं हो पाता, लेकिन हर सफल आदमी ने स्ट्रगल तो ज़रूर किया है।
Definitely, definitely.
तो सफलता के लिए कोई शॉर्टकट तो नहीं होता। दूसरी बात, थोड़ा भगवान में भरोसा करना चाहिए, उसी से थोड़ा मोटिवेशन और हिम्मत भी मिलती है कि समय पे सब कुछ मिल ही जाएगा, यानी कि और भाग्य से ज़्यादा और समय से पहले किसी को कुछ मिलने वाला नहीं है।
जी। जी। किसी को नहीं। जी।
तो इससे आपको निराशा से लड़ने में मदद मिलती है और उतावलापन दिखाने से भी आप बच जाते हैं।
जी।
तो निश्चित रूप से स्ट्रगल कीजिए और फल की उम्मीद से ही कीजिए। जैसे कि गीता में कहते हैं ना, बिना फल की उम्मीद किए और काम करते रहना चाहिए, वो तो हमसे नहीं हो पाएगा, लेकिन धैर्य बनाए रखना ज़रूरी है।
हाँ,
और अगर आपने सच्चे मन से स्ट्रगल किया है तो इस लाइन में नहीं सही तो किसी और लाइन में सफलता तो मिल ही जाएगी।
मिल ही जाएगी। राइट, बहुत ही एप्ट मैसेज मनीराम जी ने दिया है। हम इस तरह की स्ट्रगल स्टोरीज़ या सक्सेस स्टोरीज़ और लेकर आना चाहते हैं। मनीराम जी का नाम अगर आप गूगल करेंगे तो आपको इनके बारे में और और ज़्यादा जानकारी मिलेगी। How he started his challenges from childhood, किस तरह का परिवार था और किस परिवार और समाज से निकल के ये इस मुकाम तक पहुँचे हैं। अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड हैं, अपनी फैमिली की मदद कर पाए हैं और ना सिर्फ ये बल्कि और और भी समाज में इन्होंने जितने लोग बताए हैं, इन्होंने जिनकी मदद की है for cochlear implants and for other specially abled people also. We thank you so much Maniram ji. बस uh, यही आशा है कि लोग आपकी स्टोरी uh, से इंस्पिरेशन लेते रहें और ना सिर्फ इतना बल्कि औरों की भी मदद करने की सोचें जिस तरह से आपने सोचा। Thank you so much for your time and all the best you.
Thank you, नमस्कार।
नमस्कार।